UCC को लेकर तमाम मुस्लिम वर्ग जो हैं लगातार अपना विरोध दर्ज कराते आए हैं। अभी अभी All India Muslim Personal Law Board ने अपना एक ड्राफ्ट पेश किया है और उसके बाद जमीयत उलेमा हिंद ने भी अपना ड्राफ्ट पेश किया है। लेकिन जो पसमांदा मुसलमानों का जो महाज है वो अपनी तरफ से आउटरीच करने की कोशिश कर रहा है पसमांदा मुसलमानों में। खासकर आपको याद होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि पसमांदा मुसलमानों के हित के लिए जो भी सरकार bjp से हो पाएगा वो करेंगे और उनकी तरफ काफ़ी सारे आउटरीच प्रोग्राम्स भी भारतीय जनता पार्टी प्लान कर चुकी है। इसी संदर्भ में मैं बात करूंगी आतिफ रशीद जी से, जो राष्ट्रवादी मुस्लिम पसमांदा महाज के प्रेसिडेंट हैं, और हमें बताएंगे कि किस तरीके से आप लोग इस वक्त पसमांदा मुसलमानों को UCC के बारे में समझाने की कोशिश कर रहे हैं।
देखिए, ऐसा है, मैंने पसमांदा, राष्ट्रवादी मुस्लिम पसमांदा महाज के अध्यक्ष के नाते इस देश के तमाम पसमांदा मुसलमानों को एक ओपन लेटर लिखा है और मैंने उसमें उनसे ये अपील करी है कि इस देश के 75 साल का इतिहास आप उठाकर देखिए, कभी बाबरी मस्जिद के मामले में, कभी शाहबानों के मामले में, कभी सीएए के मामले में, इस देश के 15% अशराफ मुसलमानों ने अटकाना, लटकाना, भटकाना इस पॉलिसी को अपनाते हुए ये जब भी मुसलमानों में कोई प्रोग्रेसिव डेवलपमेंट आने की बात शुरू होती है तो ये नारा दे दिया जाता है, कौवा कान ले गया, कौवा कान ले गया, कौवा कान ले गया। मैंने उनसे ये कहा है, पहले आप अपना कान देख लीजिए, क्या ले गया क्या। आप अभी 5 साल पहले का आप उठाकर देखिए, हिंदुस्तान 4 साल पहले का, जब सीएए का बिल पार्लियामेंट में पास हुआ तो पूरे देश में हंगामा खड़ा हो गया कि हमारी नागरिकता चली जाएगी, हमारी नागरिकता चली जाएगी। वो 15% लोग जो 75 साल की, आप हिंदुस्तान का 75 साल का इतिहास देखिएगा उठाकर, 400 सांसद बने प-, मुसलमानों के, उन 400 में से 40 ही पसमांदा मुसलमान हैं। आबादी हमारी 85%, हिस्सेदारी उनकी 85%, ये उल्टा हो रहा है। तो हमारा मानना ये है कि 15% आबादी के भी 15% हिस्से की इस जिद पर कि हम 4 शादी करेंगे, अब 85% मुसलमान सड़कों पर नहीं आएगा। उस 15% आबादी का भी 15% ही हिस्सा है जो, जो 4 शादियों पे अड़ा हुआ है। आज अगर हमारी बहन बेटियों को बराबर का अधिकार मिलता है तो मिलने में इसका स्वागत करना चाहिए। हम सड़कों पर आकर अपने ऊपर केस नहीं लगाएंगे। ये देश देखिए,
लेकिन आतिफ जी, जी आतिफ जी एक मिनट, तो आप कह रहे हैं कि भ्रांति फैल जाती है आ, किसी काम को लेकर, तो आप भ्रांति को भ्रष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। मेरा यही सवाल है कि आ, ऐसा क्यों है कि मुसलमानों को लग रहा है कि UCC से सिर्फ उन्हीं को टारगेट किया जा रहा है, बात आदिवासियों की क्यों नहीं हो रही है?
बताता हूँ, कुछ धार्मिक संस्थाओं ने ऐलान करा, चाहे कुछ हो जाए हम शरीयत में मदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे, चाहे कुछ हो जाए, हम यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू नहीं होने देंगे। क्यों? क्योंकि उनकी पूजा पद्धति अलग है, हमारी पूजा पद्धति अलग है। यानी मुसलमानों को ये बताने की कोशिश करी जा रही है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड आ जाएगा तो आप अपनी नमाज नहीं पढ़ सकते। मैं बताना चाहता हूं कि ये यूनिफॉर्म सिविल कोड है, ये यूनिफॉर्म रिलीजियस कोड नहीं है। इसके आने से आपके नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, खैरात, सदका, कलमा, कुर्बानी सब वैसे ही होती रहेंगी जैसे पहले होती थी। सिर्फ ये एक सिविल कोड है। दूसरी बात, लोग ये कह रहे हैं कि हिंदुओं का और मुसलमानों का कल्चर अलग-अलग है, ये कह रहे हैं ना, बिल्कुल अलग-अलग है। ये यूनिफॉर्म कल्चरल कोड नहीं है, ये यूनिफॉर्म सिविल कोड है। इसके आने से हमारे कल्चर में कोई चेंजिंग नहीं आएगी। आप ईद मनाइए, आप दिवाली मनाइए, आप होली मनाइए, आप शब कदर मनाइए, आप शब बारात मनाइए, आप फातिहा करवाइए, जो आपको करना है वो करवाइए। कुछ लोग कहते हैं भाई उनका ड्रेस कोड अलग है, हमारा भाई ये dress code uniform dress code थोड़ा ही है ये। आप जो है टोपी लगाकर घूमिए, आप दाढ़ी रखिए, जिसको तिलक लगाना है वो तिलक लगाएगा, जिसको धोती कुर्ता पहनना है वो धोती कुर्ता पहने। ये सिर्फ सिविल कोड है। देखिए
तो, तो एक, एक, एक और चीज़ बताइए कि आप ये जो आउटरीच है कब से शुरू करने जा रहे हैं, कहाँ से शुरू करने जा रहे हैं?
देखिए हमने आउटरीच थोड़ा बहुत दिल्ली से शुरू करा है। सबसे पहला कार्यक्रम हम इसका, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पसमांदा आउटरीच की सबसे बड़ी प्रयोगशाला उत्तर प्रदेश है, इसलिए हम बहुत जल्द उत्तर प्रदेश में पसमांदा मुसलमान और यूनिफॉर्म सिविल कोड, भ्रांतियां और पसमांदा मुसलमानों की भूमिका को लेकर एक बड़ा कार्यक्रम लखनऊ से शुरुआत करेंगे इसकी हम बहुत जल्द, पसमांदा आउटरीच के। और उसके बाद पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, गाजियाबाद, बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद और वहाँ से होते हुए खालिस वहीं नहीं रुकेंगे, हम इसको राजस्थान तक लेकर जाएंगे, मध्य प्रदेश लेकर जाएंगे, आसाम लेकर जाएंगे, बिहार और बंगाल भी लेकर जाएंगे हम इसको।
तो आतिफ जी यही बता रहे हैं कि किस तरीके से जो भ्रांतियां फैलाई जा रही हैं आ, मुसलमानों में यूसीसी को लेकर, उनको कैसे क्लियर करना है और कैसे एक समन्वय बैठाना है कम्युनिटी के बीच, खासकर पसमांदा मुसलमानों में, कि आपको अपने शरिया कानून के मुताबिक हर चीज़ करने की इजाज़त और हक है। यूसीसी आने के बाद भी वो इरेडिकेट नहीं हो रहा है। जो है सिविल लॉज बनेंगे, उसमें आप जैसे ही अपना जो रिलीजन है, अपना मज़हब आप जैसे फॉलो करना चाहते हैं वैसे आप फॉलो कर पाएंगे, उसमें कोई भी आ, बदलाव नहीं होगा। इस मैसेज को लेकर सब जगह लखनऊ से शुरुआत होगी और उसके बाद पूरे देश में पसमांदा मुसलमानों से भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बात होगी। कैमरा पर्सन जगन्नाथ के साथ मिलन शर्मा, आज तक।